विश्णू जी आपके पास आना चाहूँगी कौंग्रेस का नारा है मैं नहीं हौर हम और हर हाड शक्ती हर हाड तरक्की तो इन नारों का आ जा सकता है कि ये सही में नारे जो है वो जन्ता के हित के लिए है कॉंग्रेस का नारा आपने भी कई नारों की बात करी लेकिन कॉंग्रेस का नारा 1942 में कॉंग्रेस ने ये भी नारा दिया कि अंग्रेजों भारत चुरो और देश के लोगों ने खठा हो करके अंग्रेजों को भगाया उसके बाद मैं बताता हूँ कांग्रेस ने नारा दिया गरीबी हटाओ जितने गरीबी हटाओ उसके लिए काम हुए है इसा नहीं काम हुए है आज लोग हिंदुस्तान के लोग सबल हुए हैं सम्रिद हुए हैं उसके बाद कांग्रेस पार्टी ने तमाम बैंकों को बरे-बरे कंपणियों को लगाने के पीछे मकसद था उसके बाद देखिए दूसरी पॉलिटिकल पार्टी जब सप्ता में आई सप्ता में आई उस तमाम सरकारी कंपणियों को बेचने का काम किया बेचने का काम किया उसके सिबाग तो कुछ किया नहीं एक नई इंड़स्ट्रि तो लगाई नहीं एक नई इंड़स्ट्रि उसके बाद उसको बेच करके संपती कठा कर रहे हैं और कह रहे हैं कि हमने इंडिया साइनिंग कर दिया यह कर दो आपको मैं बताता हूँ उसके बाद कॉंग्रेश ने लारा दिया कॉंग्रेश का हाँ आम आदमी के साथ विश्व जी आम इसे वी नहीं नहीं है मैनेजमेंट ए चुनाब मतलब यह समझे कि एसा चुनाब कभी हंदुस्तान में हुआ नहीं एक दम एक एक आदमी को एक जगा पे आप समझे कि लाखों कारज करता जा रहें यह क्या हो रहा है विशनु जी के बातों से आधिनायक परिशान हैं हम परिशान के जर्ब पांटी बहुत पिछड़ जाती है चुनाओं के दोर में तो बड़े-बड़े इनके दिगज जो वक्ता प्रवक्ता रास्टी वक्ता सब पीछे हट रहे हैं चुनाओं नहीं लगना चाहरे है तमाम चीजे अब मोदी जी कह रहे हैं अपक कभी आपने खाया था तो आपने सवगंद राम के खाते हैं मंदर में बड़ेंगे कितना राम यहीं हम जर्ब आसे जाने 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 पहले कॉलर हमाइसा जुच चुच के मां जोनों को रूख मैं चुना लड़े हैं